देखो क्वेश्चन है f x is equal to, इसमें दो वैल्यू है, एक एक्स की वैल्यू दो है और एक एक्स की वैल्यू दस है। सबसे पहले हम एक्स की वैल्यू दो पर काम करेंगे। तो क्वेश्चन है एक्स की वैल्यू दो है या दो से छोटी है, तो एक्स या दो की वैल्यू दो से छोटी है तो इसकी वैल्यू कितनी है पाँच। तो यहाँ पे सबसे पहले एक्स बराबर दो पर एफ एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाँच हो जाएगी। ठीक है, एक्स की वैल्यू दो पर पाँच। अब सबसे पहले एल एच एल पर हम चेक करेंगे, लिमिट एक्स टेंस टू दो पे निगेटिव एफ एक्स। ठीक है, यहाँ लिखेंगे माना एक्स इज इक्वल टू दो, तो इसमें दो में जब एल एच एल की तरफ जा रहे हैं तो कुछ घटाएंगे, दो माइनस एच, एक्स की वैल्यू दो यहाँ पे रखेंगे। ठीक है, दो से दो कट गया, एच की वैल्यू आई कितनी जीरो। यहाँ पे रखो limit h tends to zero, f x की वैल्यू कितनी है दो माइनस एच। ठीक है, अब ये वाली वैल्यू रखेंगे हम, एक्स की वैल्यू कितनी है दो या दो से छोटी, तो कितनी आ रही वैल्यू, फाइनल वैल्यू पाँच, तो डायरेक्ट आप पाँच लिख दो बस। अब आर एच एल लिख लो आप। ठीक है, आर एच एल लिखोगे तो यहाँ पे फिर लिमिट एक्स टेंस टू दो पे पॉजिटिव एफ एक्स, यानी एक्स का मान दो की तरफ बढ़ रहा है, तो एक्स बराबर दो प्लस एच, कितना बढ़ रहा है, एच बढ़ रहा है, तो एक्स की वैल्यू दो रखेंगे, दो प्लस एच, दो से दो कैंसिल, एच बराबर जीरो। ठीक है, तो ये हो जाएगा limit h tends to zero f दो प्लस एच। ठीक है, दो प्लस एच हो गया। अब एक्स का मान दो से बड़ा है और कितना आ रहा है ए एक्स प्लस बी, तो यहाँ पे लिखेंगे limit h tends to zero a दो प्लस एच प्लस बी। ठीक है, लिमिट यहाँ पे रखेंगे तो एच हो जाएगा जीरो, वैल्यू आएगी टू ए प्लस बी। अब x बराबर दो पे एफ एक्स का मान पाँच है, ठीक है, और जब घटता है तब भी पाँच है, और जब बढ़ता है तो कितना आ रहा है टू ए प्लस बी। तो हमें ए और बी की वैल्यू को फाइंड यहाँ पे करना है, तो इसकी जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी two a plus b is equal to five, five five five, तो two a plus b is equal to five. ठीक है, अगर और ज़्यादा लिखना चाहो विशेष में तो f x is equal to L H L is equal to R H L. ठीक है, इसके जब तक बराबर नहीं रखोगे तब तक हम आंसर इसको नहीं निकाल सकते। तो एफ एक्स और एल एच एल की वैल्यू कितनी है, पाँच है, ऐसे लिखा जाएगा फिर पाँच is equal to two a plus, ठीक है, ये समीकरण बन गया एक। इसी तरीके से हम दूसरा समीकरण को बनाएंगे। दूसरे समीकरण में हम चेक करेंगे x बराबर दस पर, तो x बराबर दस पर जब हम चेक करेंगे x बराबर दस पर, तो x बराबर दस पे चेक करोगे तो x बराबर दस पर वैल्यू कितनी आ रही है, इक्कीस आ रही है एफ एक्स की वैल्यू।
ठीक है, एफ एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, इक्कीस। अब इसे एल एच एल पे चेक कर लो। देखो करने का तरीका वही है, x is equal to ten positive f x, ठीक है। अब limit h tends to zero f x plus h, x plus, यहाँ लिखेंगे माना x is equal to दस, x is equal to दस माइनस एच, यहाँ पे दस आएगा, दस माइनस एच, दस बराबर दस माइनस है, दस से दस कट गया, एच की value zero, limit h tends to zero. अब x का मान एल एच एल में जा रहा है दस से छोटा है, तो ये आएगा ए एक्स प्लस बी, तो ए एक्स की वैल्यू है दस माइनस एच प्लस बी, ये हो जाएगा ten a plus ten a plus b, h हो जाएगा जीरो। अब आर एच एल कर लो, आर एच एल करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा limit x tends to ten positive, यहाँ पे नेगेटिव आएगा f x, limit x tends to h आएगा h, h tends to zero f दस प्लस एच, माना x बराबर दस, दस बराबर दस प्लस एच, दस से दस खत्म, एक मिनट,
बड़ा है कि
दस से दस कैंसिल, एच की वैल्यू जीरो। अब वो यहाँ रख दो, f ten plus h, limit h tends to zero, तो ये आपका हो जाएगा,
इक्कीस।
इसमें रखेंगे हम आर एच एल में बड़ा है तो इक्कीस ही आ रही इसकी वैल्यू बड़े होने पर, एक्स की वैल्यू कितनी आ रही इक्कीस, ठीक है।
बड़ा।
अब देखो यहाँ पर f x, R H L और L H L, F x और आर एच एल की वैल्यू सेम है तो इक्कीस आ जाएगी, और एल एच एल की वैल्यू कितनी है टेन ए प्लस बी। अब समीकरण नंबर एक ये हो गया, समीकरण नंबर दो ये हो गया। यहाँ से इन दोनों को ऊपर नीचे रखकर विलोपन विधि से सॉल्व कर लो, आंसर आ जाएगा, ए और बी की वैल्यू फाइंड कर लो।